हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं देसी स्टाइल chicken curry या village style chicken curry, जो कि बहुत ही यूनिक तरीके से बनी है और खाने में काफ़ी मज़ेदार है और बहुत ही डिलीशियस है और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फटाफट से हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखें बिल्कुल आखिर तक। तो चलिए इसको हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कढ़ाई को गर्म करने के लिए रखा है और इसमें हम लगभग आधा कप के जितना हम पर तेल लेंगे। तेल हमने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा लिया है क्योंकि तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें चिकन को फ्राई करेंगे। तो हमारा तेल जो है अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है, तो चिकन के पीसेस हम इसमें डाल देंगे। तो एक किलो के करीब लगभग हमने यहाँ पर चिकन ले लिए हैं और चिकन को तेल में हम अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो अब चिकन को हम पलट लेते हैं और बहुत ही अच्छा सा कलर आने तक इसको हम पलट अलटते पलटते हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको पलट लें और आप देख सकते हैं चिकन का कलर जो है चेंज हो चुका है। हमारा चिकन जो है वो अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। और जब भी चिकन को फ्राई करके हम इसकी ग्रेवी या सालन बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इस तरीके से चिकन को फ्राई कर लें, उसके बाद फिर इसको बनाएं। तो ये देखिए इतने चिकन को हमने अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। तो बाकी के जो बचे हुए चिकन है उसको भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे बढ़िया सा कलर आने तक। तो बाकी के बचे हुए चिकन के पीसेस भी हम इसमें डाल देते हैं और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो सारे चिकन को फ्राई हमने कर लिया है। इसमें से जो तेल एक्सेस ऑयल है उसको हम निकाल देंगे। ये देखिए, और इस तेल में हम डालेंगे तीन प्याज स्लाइस में कटी हुई, इस तरीके से पतले स्लाइस में कटी हुई प्याज है। तो प्याज को चलाते हुए हम अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज नहीं हो जाता, गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो ये देखिए प्याज हमारी अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। ये होममेड अदरक लहसुन का पेस्ट है। और एक टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च का पेस्ट। और प्याज के साथ हम इसको चलाते हुए अच्छे तरीके से भून लेंगे। तो लगातार इसको हम चलाते रहेंगे हाई फ्लेम पर। तो ये देखिए प्याज के साथ हमने अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च को भून लिया है। तो इसमें हम पाउडर मसाले डालेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया का पाउडर हम इसमें डाल देंगे, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून हम इसमें डालेंगे गरम मसाला powder, half teaspoon chicken masala powder. Chicken masala powder डालेंगे तो इस जो ये हम सालन और ग्रेवी बना रहे हैं वो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चिकन की कोई भी ग्रेवी में चिकन मसाला ज़रूर डालें।
तो मसाले को हम चलाते हुए अच्छी तरीके से भून लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे। तो लगभग हाफ़ कप हमने इसमें पानी डाल दिया है ताकि मसाले और प्याज जो है वो अच्छी तरीके से भून जाए। तो ढककर हम इसको पाँच मिनट के लिए पका लेते हैं, तब तक कि मसाले भून न जाएं। तो पाँच मिनट हो चुके हैं और तेल देखिए बिल्कुल अलग सा होने लगा है मसालों से और मसाले भी जो हैं अच्छी तरीके से भुन रहे हैं। तो इसी तरीके से चलाते हुए हम मसालों को भून लेंगे। तो अब हम इसमें चिकन डाल देते हैं और मसालों के साथ ही चिकन को हम पकाएंगे। और दो मीडियम साइज़ के टमाटर हमने ले लिए हैं स्लाइस में कटे हुए और बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती ले लेंगे। तो अब इन सारी चीज़ों को चलाते हुए हम अच्छे तरीके से मसालों के साथ भून लेंगे, पका लेंगे। ये बिल्कुल देसी स्टाइल चिकन है और chicken curry है और बिल्कुल इसी तरीके से देसी स्टाइल में chicken curry बनता है या विलेज स्टाइल कह सकते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को चलाते हुए अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और मसालों के साथ भून लेंगे। अच्छी तरीके से पलट लें, चला लें और लो फ्लेम पर हम पाँच मिनट के लिए इसको ढककर पकाएंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये देखिए चिकन जो है तेल छोड़ने लगा है। तो फिर से हम एक बार अच्छे तरीके से इसको चला लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको अच्छे तरीके से पलटते हुए चला लिया है, मिक्स कर लिया है। तो इसको ढककर हम पकाएंगे जब तक कि टमाटर थोड़े से नरम ना हो जाए, तब तक इसको दो मिनट के लिए लगभग हम पका लेते हैं। दो मिनट हो चुके हैं, टमाटर भी थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसको इस तरीके से ढकते हुए और इस तरीके से चलाते हुए हम अच्छे तरीके से पका लेंगे और लगातार इसको इस तरीके से चलाते रहेंगे। तो ये देखिए चलाते हुए हमने चिकन को अच्छी तरीके से भून लिया है। तेल भी ऊपर आने लगा है। तो लगभग एक कप के करीब हम इसमें पानी डालेंगे या जितना आपको chicken ka salan चाहिए उतने उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो लगभग मैंने एक कप के करीब इसमें पानी डाल दिया है और इसको ढककर हम पकाएंगे। हमारी ग्रेवी जो है और chicken curry जो है वो बिल्कुल रेडी है, अच्छी तरीके से बन गया। तो ढककर हम इसको पका लेते हैं। तो पाँच मिनट हो चुके हैं और हमने गैस को बंद कर दिया है और हमारी village style chicken curry जो है वो बनकर तैयार है और ये काफ़ी मज़ेदार है, बहुत ही लजीज है खाने में। तो आप भी इसी तरीके से इसे ज़रूर ट्राई करें। और ये बनकर तैयार है सर्व करने के लिए। तो चलिए हम इसको सर्व करते हैं। तो ये देखिए desi style chicken curry या दे, desi chicken ka salan हमने यहाँ पर बनाया है, इसको हमने सर्व किया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये desi style chicken curry की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।